हेलो दोस्तो, जैहिन, वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तो, आज मैं आप सब को D2C का जो the biggest off-campus hiring drive हुआ था Software Development Engineer के लिए उसके regarding full information लेकर आगया हूँ इसमें मैं आपको eligibility criteria साथ ही आप किस company के लिए eligible हैं वो सारा कुछ process बताने वाला हूँ कौन-कौन से number के student जो आपका scorecard है 100 number to 400 marks means कितने से लेकर के कितने तक किस company के लिए eligible है full information दे ले माना हूँ वीडियो को end देखिएगा साथ ही आप अपने channel newtech world को subscribe कर दीजे friends क्योंकि मैं यहाँ पर daily नए-ने jobs preparation से related updates लेकर आते रहता हूँ बहुत सारे students का query आ रहा था कि कितने marks पर कौन से company में हम eligible होंगे क्या किसी company में interview करने को interview का मतलब chance मिलेगा भी या नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत सारे students का marks कम आया है means below 200 आया है और जिनका 200 भी है उनके लिए भी एक मतलब पूरा full update लेकर आ गया हूँ अगर किसी तरह का कोई query है तो आप नीचे comment कर सकते हैं साथ ही आप इंस्टाग्राम लिंक दिया हुआ है आप इंस्टाग्राम से भी जूर सकते हैं friends अपने दोस्तों के साथ में जरूर वीडियो शेयर कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा friends तो चलिए स्टाट करते हैं D2C का जो the biggest off-campus hiring drive हुआ था Software Development Engineer के लिए उसका result कल ही साम को 7 वजे published हुआ है friends आप result का मतलब जो आपका scorecard है वह आप इस site पर से इसका official site से D2C के site से आप यहाँ पे the biggest recruitable यहाँ पे option में आपको मिल जाएगा D2C recruitables इसमें से आप जाके click कर सकते हैं यहाँ पे जैसे ही आप login करिएगा तो आप नीचे आईएगा scroll करके तो आपको यहाँ पे आपका scorecard मिल जाएगा scorecard में आप अपना marks देख सकते हैं साथ ही मैं आपको information देने वाला हूँ वह है इसका criteria से related तो criteria का भी full information दूँगा बट आपको बता दूँँ कि जितने भी students हैं चाहे वो coding questions में eligible हो या नहीं हो means coding question के लिए coding question में उनका marks zero हो या चाहे zero से ज्यादा हो वो सभी interview के लिए eligible हैं यह बात मैं सभी को बता दूँँ बिल्कुल rumors में नहीं आईएगा क्यूंकि जो company है company इसमें बड़ा से बड़ा और छोटा से छोटा स्टार्ट अप्स भी है तो बहुत सारे options हैं आपके पास में बस आप video को end तक देखिएगा आपने दोस्तों के साथ में share कर दिएगा friends अभी जितने भी students हैं जितने भी candidates हैं जो exam दिये आप देख सकते हैं हाँ पर जो mail है उसका headline है info on d2c recruitable scores and company shortlisting criteria and timelines तो मैं इसका information आपको देने वाला हूँ जो main information यह है कि जो company का criteria है वो इस according set किया गया है कि जितने भी students है वो सभी किसी न किसी company में interview के लिए placements के लिए eligible है दूसरा total इसमें 40 से भी ज्यादा company है ठीक है friends मतलब total 25 company है जिसमें 45 company MNCs है और बाकी सारा startups है तो आपके पास में बहुत सारा option है तीसरा जो short listing criteria है वो बहुत easy है और बहुत efficient है मतलब आप जितना अगर कम भी आपका score है तब भी आप company के लिए eligible है जो चौथा हमारे पास में है कि आपका किस company के लिए eligible है तो अगले 6 मन्त में means total 150000 students का exam हुआ था और almost इसी लिए company के तरब से D2C के तरब से total six months का time period यहाँ पे schedule किया गया है आगे training के लिए sorry interview के लिए और technical interview और HR interview के लिए तो इसी हिसाब से आप समझ सकते हैं अंदाजा लगा सकते हैं कि जितने भी students है वो सभी किसी ना किसी company में जाने के लिए eligible है ठीक है friends जो अगला point है कि आप किस company में जाएगा shortlisted आप किस company के लिए है eligible आप किस company के लिए है तो वो अभी तक D2C या कोई company scorecard अपना release नहीं किया है nothing as of now वो आगे जाकर करेगी और जैसे ही वो shortlisted करेगी किसी भी student को किसी भी company अगर shortlist करेगी तो आपके पास में official mail और वो mail या तो company के तरफ से आ सकता है या D2C team के तरफ से आपके पास में आ सकता है तो यह रहा फूल information आप सब के लिए अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कर दीजेगा साथ ही friends आप अपने इस चैनल न्यूटक वर्ड को सब्सक्राइब कर दीजे अगर किसी तरह का खुल क्यारी है तो आप कमेंट कर सकते हैं और साथ ही Instagram पे भी आप मुझसे connect हो सकते हैं Instagram पे भी आप मुझसे सारे बात कर सकते हैं Thank you Thank you all